हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? होपफुली काफी बढ़िया होंगे। तो हम लोग एक नया सीरीज लेकर आए थे, थेरीज प्लस PYQ सीरीज, जिसमें हम लोग हर वीडियो में स्टार्टिंग के 2-3 मिनट में कुछ कंसेप्ट डिस्कस करते हैं और उसके बाद उसी कंसेप्ट पर बेस्ड 5-6 क्वेश्चन डिस्कस करते हैं जो कि jee में आ चुके हैं। उसी सीरीज का आज हमारा दूसरा वीडियो है जिसमें मैं mole concept का एक नया कंसेप्ट जो कि application of स्टोइकियोमेट्री उसको डिस्कस करूंगा, जिसको हम लोग application of mole concept भी बोलते हैं। तो स्टार्टिंग के 3-4 मिनट में हम लोग थ्योरी डिस्कस कर रहे होंगे और उसके बाद हम लोग PYQ डिस्कस कर रहे होंगे। और इसका पार्ट 1 आ चुका है जिसमें मैंने डिस्कस किया है कि mole को मास में, mole को नंबर में और mole को वॉल्यूम में कैसे कन्वर्ट करते हैं, और उस पर बेस्ड jee में जो क्वेश्चंस आए थे उनको डिस्कस किया था हमने पिछले वीडियो में, तो वो आप देख सकते हैं। और आज हम लोग नए कंसेप्ट के साथ स्टार्ट करते हैं इस नए वीडियो को। तो ये हमारा कंसेप्ट आपको दिख रहा होगा, application of mole concept, या फिर इसी को हम लोग स्टोइकियोमेट्री भी कहते हैं। तो इसके लिए आपको एक चीज जो कि आना चाहिए वो है बैलेंसिंग ऑफ रिएक्शन। ये हम लोग क्लास 10th से ही पढ़ना शुरू कर देते हैं, तो बैलेंसिंग ऑफ रिएक्शन आपको आना चाहिए। अगर ये नहीं आता है तो इसका ऑलरेडी वीडियो डला हुआ है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और टेलीग्राम ग्रुप पे भी शेयर कर दूंगा। बैलेंस रिएक्शन को दो तरीके से मैंने बैलेंस करना सिखाया हुआ है, हीट एंड ट्रायल मेथड और अल्जेब्राइक मेथड। तो ये आप वहां से देख लेंगे। अगर आपको रिएक्शन बैलेंस करना आता है तो आप आज के वीडियो में जो भी jee का सवाल मैं इंक्लूड कर रहा हूं वो सारे आप अटेम्प्ट कर सकते हैं और सही कर सकते हैं। उससे पहले कुछ चीजें हमें समझना जरूरी है, वो ये है कि ये जो बैलेंस्ड रिएक्शन मैंने आपके सामने लिख रखा है, nitrogen gas plus hydrogen gas is equals to NH3, ये रिएक्शन है जिसको मैंने बैलेंस करके यहाँ लिख रखा है। ये बैलेंस्ड रिएक्शन क्या इंफॉर्मेशन देता है? तो ये बैलेंस्ड रिएक्शन हमें बता रहा है कि एक mole N2 का 3 mole H2 से रिएक्ट करके 2 mole NH3 बनाता है। बस इतना ही इंफॉर्मेशन ये दे रहा है। कई लोग सोच रहे होंगे क्या सर मैं इसको ग्राम में लिख सकता हूं कि 1 ग्राम N2 3 ग्राम H2 के साथ रिएक्ट करके 2 ग्राम NH3 बनाता है? बिल्कुल नहीं, मैं यही बताने वाला हूं, यही मेन की पॉइंट है कि जब भी आपको बैलेंस्ड रिएक्शन दे आप कभी उसको ग्राम में डील ना करें। भले ही क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन ग्राम में दिया हुआ हो, लेकिन आप ग्राम से सबसे पहले mole निकाल लें, ग्राम को सबसे पहले mole में कन्वर्ट कर लें और mole में कन्वर्ट करने के बाद ही उस रिएक्शन को प्रोसीड करें। तो ये इंफॉर्मेशन हमें मिल गया कि इसका 1 mole इसके 3 mole से रिएक्ट करके इसका 2 mole बनाता है। तो जब ये पता चल गया तो मैं अगर आपसे पूछूं कि N2 का 10 mole है तो सिंपल unitary method है कि वो H2 के 30 mole से रिएक्ट करेगा और NH3 का 20 mole बनाएगा। तो ये आप बार बार unitary method लगा के ये फाइंड कर सकते हैं। लेकिन मैं आप लोगों के लिए एक short trick भी लेकर आया हूं जो कि नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग डिस्कस कर रहे होंगे, क्योंकि जब लंबे क्वेश्चंस होते हैं तो उसमें बार बार unitary method लगाना बहुत लेंदी हो जाता है। तो इसको हम लोग एक short trick के मेथड से भी करेंगे। तो चलिए अब हम लोग short trick देखते हैं। यहाँ पर मैंने आपके सामने एक हाइपोथेटिकल रिएक्शन लिख रखा है कि A mole of A reacts with B mole of B, then it gives C mole of C and D mole of D. ये ये बैलेंस्ड इक्वेशन हमें बता रहा है, लेकिन आपको A का A mole नहीं दिया गया। अगर क्वेश्चन में A का आपको X mole दे दिया गया या कुछ ग्राम दे दिया गया तो ग्राम से mole तो आप निकाल सकते हैं, पिछले वीडियो में हम सीख चुके हैं। तो हम मानते हैं कि आपको डायरेक्ट A का X mole दे दिया, तो उससे C का कितना mole बनेगा। तो एक तो आप unitary method लगा सकते हैं कि A से C बन रहा है तो 1 से बनेगा C बाई ए और X से बनेगा C by A into X। लेकिन इसको फास्ट कैसे करेंगे, तो सबसे पहले क्या करना है, जो गिवन mole है ना उसको आप लिख दें और इसको किसी एक नंबर से मल्टीप्लाई करना है और किसी एक नंबर से डिवाइड करना है। किससे मल्टीप्लाई करना है, किससे डिवाइड करना है, वो दोनों आपके आंखों के सामने है। C का जो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है उसी से मल्टीप्लाई करें और जो गिवन है उसके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करें, यही आपका आंसर आ जाएगा। अभी तो आपको लग रहा होगा कि अरे ये तो सोचना पड़ेगा इतना, लेकिन जैसे ही आप इसको प्रैक्टिस में लाएंगे ये एक सेकेंड का काम है। जैसे अपन डी के लिए करते हैं तो जो गिवन है वो लिख दें, मल्टीप्लाई करें इसके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से, डिवाइड करें जो गिवन है उसके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से। अब एक्स mole ए कितने mole बी से रिएक्ट करेगा, तो जो गिवन है वो लिखें, साथ में बी का स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई करें, ए के स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करें। आप सिमिलर वे में प्रैक्टिस कर सकते हैं कि अगर बी का वाई mole गिवन होता तो सी कितना बनता, डी कितना बनता और ए कितना कंज्यूम होता। चलिए एक मैं करके दिखा देता हूं। डी कितना बनता ये मैं दिखा देता हूं। वाई गिवन है उसको डी के स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई करें, बी के स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड कर दें, इतना डी बनता। अब आप सी और ए खुद से फाइंड कर लेंगे। तो ये हमारा short trick था और इसी के मदद से हम लोग आज के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं जहां हम लोग jee के क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे होंगे। और पहला क्वेश्चन आपके सामने है जो कि jee main 2024 में आ चुका है, fifth April evening shift JEE Main 2024। इसको आप लोग ट्राई करें। तो यहाँ पर देखते हैं सवाल क्या कहता है। क्वेश्चन करा है कि the number of moles of methane required to produce 11 gram CO2 after complete combustion।
तो सबसे पहले कंबसन रिएक्शन आप समझें, कंबसन क्या होता है। यहाँ पर मीथेन का कंबसन कराया जा रहा है। तो मीथेन आप लोग जानते होंगे सी एच फोर को हम लोग मीथेन कहते हैं। तो सी एच फोर का कंबसन कराया जा रहा है। तो जब भी आप किसी हाइड्रोकार्बन का कंबसन कराते हैं, कंबसन का मतलब होता है एक्सेस ऑफ ऑक्सीजन से रिएक्शन कराना। तो जब भी किसी हाइड्रोकार्बन का आप कंबसन कराते हैं तो वहां पर सी ओ टू गैस और वाटर फॉर्म होता है। पहली चीज तो आप रिएक्शन लिख लें, दूसरी चीज आप इस रिएक्शन को बैलेंस कर लें। तो आप जैसे इस रिएक्शन को बैलेंस करेंगे, यहाँ पर ऑक्सीजन देखें तीन था, इधर दो था, तो इधर हमने चार ऑक्सीजन कर लिया, और यहाँ पर भी देखें हमने चार ऑक्सीजन कर लिया, चार चार हाइड्रोजन भी हो गया। ये इक्वेशन बैलेंस्ड हो चुका है। बैलेंस करने में मेरे समझ से आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ पर देखिए 11 ग्राम CO2 गिवन है, ये गिवन है 11 ग्राम, लेकिन मैंने आपको पीछे ही बताया था कि हम किसी भी रिएक्शन को ग्राम में प्रोसीड नहीं करेंगे, भले ही डेटा हमें ग्राम में गिवन हो, लेकिन प्रोसीड हमेशा mole में करेंगे। तो 11 ग्राम में कितना mole वो फाइंड कर लें। CO2 का मोलर मास होता है 44 ग्राम, तो given mass by molar mass equals to one by four mole. हमें one by four mole CO2 given है, तो कितना mole मीथेन रिक्वायर्ड होगा, मीथेन कितना mole रिक्वायर्ड होगा। तो जो गिवन है उसको एज इट इज रखें और इसके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई करें, CO2 के स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करें। या यहाँ क्लियरली दिख रहा है 1 mole CO2 1 mole methane से मिलता है, तो one by four mole CO2 one by four mole methane से मिलेगा। तो हमें क्लियर पता चल चुका है कितना mole मीथेन रिक्वायर्ड होगा, तो वन बाय फोर, इसी को डेसिमल में zero point two five mole भी लिख सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी जहां दिख रहा है हमें zero point two five mole, वो हमारा आंसर हो जाएगा। होपफुली आपको समझ में आया होगा। और jee में ऐसा माना जाता है कि क्वेश्चंस रिपीट नहीं होते, jee एडवांस में तो अभी भी रिपीट नहीं होते, लेकिन जब से jee main में आठ आठ दस दस पेपर हर साल होने लगे, तब से jee main में काफी सारे क्वेश्चंस रिपीट होने लगे। जैसे ये क्वेश्चन अभी हम लोग और क्वेश्चन करेंगे तो आप देखेंगे ये क्वेश्चन तीन बार आ चुका है, बस स्लाइट चेंज ऑफ डेटा है। जैसे यहाँ 11 ग्राम है तो यहाँ कभी 22 ग्राम कर दिया, कभी 44 ग्राम कर दिया, यहाँ mole पूछ रहा है तो कभी मास पूछ लिया। तो एकदम स्लाइट वेरिएशंस के साथ, स्लाइट वेरिएशंस के साथ ये क्वेश्चन तीन तीन बार आ चुका है। यानी कि आप अगर PYQ करके जाते तो एकदम सिमिलर क्वेश्चन देखने को मिलता। 2024 का पेपर देने से पहले अगर आप 2022, 21, 23 का पेपर देके जाते या पेपर अटेम्प्ट करके जाते तो ये क्वेश्चन आपके लिए एकदम देखा हुआ क्वेश्चन था। फिलहाल हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पर ध्यान से देखें, ये भी सिमिलर क्वेश्चन ही है और jee main 2024 का ही क्वेश्चन है, एट्थ अप्रैल मॉर्निंग शिफ्ट का क्वेश्चन है।
इसमें कहा जा रहा है कि combustion of glucose produces CO2 and water. बिल्कुल सही बात है, ग्लूकोज का भी जब आप कंबसन कराएँगे, कंबसन का मतलब आप जानते ही हैं एक्सेस ऑफ ऑक्सीजन से रिएक्शन कराना ही कंबसन कराना होता है। तो जब हम लोग ग्लूकोज का कंबसन कराएँगे यानी कि C six H twelve O six, combustion का मतलब एक्सेस ऑफ ऑक्सीजन से रिएक्शन, जब रिएक्शन कराएँगे बनने वाली चीज CO2 plus H two O. Reaction तो हमने लिख लिया, लेकिन अगला ही स्टेप, जैसे ही आप रिएक्शन लिख लें अगला ही स्टेप होता है हमारा उस रिएक्शन को बैलेंस करना। तो मैं आपको ये बैलेंस कर देता हूं, बैलेंसिंग आपको आता है ऐसा मैं मान रहा हूं। तो यहाँ पर सिक्स रखेंगे, यहाँ पर सिक्स रखेंगे, यहाँ पर सिक्स रखेंगे, तो ये रिएक्शन बैलेंस्ड हो चुका है। अब सवाल क्या पूछा जा रहा है, सवाल आपसे ये पूछा जा रहा है कि the amount of oxygen required for the complete combustion of 900 gram glucose, यानी कि ग्लूकोज का अमाउंट हमें दे दिया है, mole में दिया नहीं ग्राम में दिया है, तो इसको mole में कन्वर्ट करना पड़ेगा। 900 ग्राम ग्लूकोज दे दिया, इसके लिए ऑक्सीजन कितना रिक्वायर्ड होगा ये पूछा जा रहा है। तो अब आप 900 ग्राम ग्लूकोज को mole में कन्वर्ट कर लें तो given mass by molar mass, glucose का मोलर मास 180 होता है, जैसे ही आप डिवाइड करेंगे यहाँ 5 आ जाएगा, यानी कि 5 mole. अब 5 mole से O2 कितना बनेगा, आराम से लिख सकते हैं 5 इंटू O2 का stoichiometric coefficient 6 divided by glucose का stoichiometric coefficient 1, 30 mole O2 required होंगे, 30 mole O2 रिक्वायर्ड होंगे। लेकिन ये mole पूछ रहा है या ग्राम में पूछ रहा है, मास पूछ रहा है, ग्राम में पूछ रहा है, इन ग्राम। तो जितना mole आया है उसको मोलर मास से मल्टीप्लाई कर दें। O2 का मोलर मास 32 होता है, तो 30 इंटू थर्टी टू इतना ही ग्राम प्रोड्यूस होगा। जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 960 ग्राम आ रहा होगा। बेहद आसान सवाल, ऑप्शन नंबर डी मैच हो रहा है और ऑप्शन नंबर डी ही इसका आंसर हो जाएगा। तो मैंने आपको एक एक चीज समझाया है, बट स्टिल आपको इसमें अगर जरा सा भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर पूछेंगे। फिलहाल हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ रहे हैं। अगला सवाल देखें क्या कह रहा है, X gram of ethyl amine reacts to NaNO2HCl। अच्छा, ये रिएक्शन जो है ये आप ऑर्गेनिक chemistry में पढ़ते हैं। इथाइल एमीन ध्यान से देखेंगे तो एक प्राइमरी एमीन है, primary amine C H three C H two N H two, ये आपका इथाइल एमीन है। एक बहुत फेमस रिएक्शन है डाइअजोटाइजेशन रिएक्शन, उसी का ये रिएजेंट है NaNO2 और साथ में HCl, या फिर इसकी बजाय हम लोग डायरेक्ट HNO2 भी ले सकते थे। ये सब आपको ऑर्गेनिक में पढ़ाया जाएगा क्लास 12 में रिएक्शन मैकेनिज्म में।
तो जब भी एमीन इससे रिएक्ट करता है ना, तो ये NH2 जो है वो N2 में कन्वर्ट हो जाता है N2 प्लस में, और वो फिर N2 यहां से बाहर निकल जाता है। तो जितना mole एमीन का गिवन होगा उतना mole ही N2 बाहर निकलेगा। अभी अपने काम का चीज इतना ही है कि अगर ये एक mole लेंगे तो N2 का भी एक ही mole निकलेगा, बस। यहां से हम लोग आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो अब देखें x ग्राम, इसका x ग्राम गिवन है इथाइल एमीन का, इसका डायजोटाइजेशन कराया गया, फिर वाटर से रिएक्शन करा दिया गया, ठीक है। N2 गैस निकल रहा है, उसका वॉल्यूम हमें दे दिया गया 2.24 लीटर, और ये वॉल्यूम दिया गया एट STP। तो STP पे 2.24 लीटर है, तो हम लोग यहां से नंबर ऑफ mole कैसे निकाल लेंगे, गिवन वॉल्यूम डिवाइडेड बाय 22.4, तो यहां से निकल के आ जाएगा नंबर ऑफ mole जो कि हो जाएगा 0.1 mole. तो इसने दिया तो वॉल्यूम था, लेकिन वहां से हमने mole फाइंड कर लिया कि 0.1 mole N2 बना होगा। तो उसके लिए कितना इथाइल एमीन रिक्वायर्ड होगा, ये भी 0.1 mole ही रिक्वायर्ड होगा। लेकिन इससे मास पूछा जा रहा है, इसका मास पूछा जा रहा है ग्राम में, तो इसके लिए हमें C H three C H two N H two का मोलर मास पता होना चाहिए। मोलर मास को mole से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें ग्राम आ जाएगा। और मैं आपको बता दूं कि C H three C H two N H two जो है इसका मोलर मास जब आप फाइंड करेंगे तो 45 ग्राम आता है। तो यहाँ पर जो मास रिक्वायर्ड होगा वो होगा 0.1 इंटू फोर्टी फाइव, जो कि हो जाएगा 4.5 ग्राम। लेकिन ये इस फॉर्म में पूछ रहा है ten to the power minus one के फॉर्म में, तो 4.5 को हम लोग 45 into ten to the power minus one gram भी लिख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो 45 हो जाएगा, 45 इसका आंसर हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर होगा, और अगर अभी भी इसमें कोई डाउट है तो आप बेहिचक पूछ सकते हैं। फिलहाल हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखें, ये jee main 2024 यानी कि सेम ईयर, सेम ईयर ये क्वेश्चन भी आया है, और इस क्वेश्चन में कुछ भी चेंज नहीं है, कुछ भी चेंज नहीं है। ध्यान से देखें, जो पहला क्वेश्चन हमने किया था कि 22 ग्राम CO2 बन रहा है, उसके लिए कितना mole मीथेन रिक्वायर्ड होगा, कुछ भी चेंज नहीं है। बस आप रिएक्शन लिख लें, सबसे पहले रिएक्शन लिख लें। मीथेन का कंबसन कराया जा रहा है, करा लें। CH4 होता है मीथेन, इसका एक्सेस ऑफ O2 से रिएक्शन करा दें, बनने वाली चीज हो जाएगी CO2 प्लस H2O। यहाँ दो रख देंगे, यहाँ दो रख देंगे, बैलेंस हो चुका है।
22 ग्राम CO2 दे दिया गया है, उधर 11 ग्राम था, इधर 22 ग्राम दिया है, बस इतना ही फर्क है। तो 22 ग्राम की वजह से ये हाफ mole है, क्योंकि इसका मोलर मास 44 होता है, तो 22 बाई 44 करेंगे तो ये हाफ mole है। अब क्या पूछा जा रहा है, मीथेन कितना रिक्वायर्ड होगा, तो हाफ mole CO2 बनाने के लिए हाफ mole ही मीथेन रिक्वायर्ड होगा, क्योंकि 1 mole CO2 बनाने के लिए 1 mole मीथेन की जरूरत हो रही है, तो हाफ mole CO2 बन रहा है तो हाफ mole ही मीथेन रिक्वायर्ड होगा। और हाफ को हम लोग x into ten to the power minus two के फॉर्म में लिखना है, तो हाफ को हम लोग लिख सकते हैं 50 into ten to the power minus two, तो x का वैल्यू जो है वो यहाँ पर 50 हो जाएगा, यही इसका आंसर हो जाएगा। कोई डाउट नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है, बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है। फिलहाल अगला क्वेश्चन, ये थोड़ा बढ़िया क्वेश्चन है जिसमें ऑर्गेनिक का एक रिएक्शन इन्वॉल्व हुआ है, बस इतना ही अच्छा है, बाकी तो सब नॉर्मल ही है, जो हम लोग अभी तक करते आ रहे हैं वही है, बस इसमें ऑर्गेनिक का एक रिएक्शन यूज कर लिया है, इसलिए ये थोड़ा अच्छा क्वेश्चन बन जाता है। और यहाँ भी आप देखेंगे कि सिमिलर क्वेश्चन jee ने एक बार और पूछ रखा था मेंस में ही, मतलब आप यहाँ से PYQs के इंपॉर्टेंस को समझ सकते हैं कि अगर आपने पिछले 10 साल के क्वेश्चन लगा लिए तो बहुत चांसेज है कि 10 क्वेश्चन 30 में से, chemistry में जो 30 क्वेश्चन आते हैं उसमें से 10 क्वेश्चन जो है वो सेम ही आ जाए। तो फिलहाल चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है कि from 6.5 ग्राम ऑफ एनिलीन, हो सकता है आप अभी अलेवेंथ में हो, आपने एनिलीन नहीं सुना हो, बट जो ड्रॉपर में है या ट्वेल्थ में वो जरूर जानते होंगे। ये जो लिखा हुआ है ये स्ट्रक्चर, यही एनिलीन है। बेंजीन रिंग पर हमने NH2 ऐड कर दिया है, तो इसका 6.55 ग्राम गिवन है हमें। From 6.55 gram of aniline the maximum amount of acetanilide, ये जो है एसीटेनिलीड, ये कितना बनेगा, एसीटेनिलीड कितना बनेगा। तो एनिलीन जो है वो जब एसिटिक एनहाइड्राइड से रिएक्ट करता है तो एसीटेनिलीड बनता है, और ये उसका फॉर्मूला रहा। इसका एक mole इसका एक ही mole बनाता है अपने काम का, बस इतना ही है कि इसका एक mole इसका एक ही mole बनाता है और ये भी एक mole बनता है। ध्यान से देखें इस रिएक्शन में क्या हुआ है, तो ध्यान से देखेंगे तो आप पाएंगे कि यहां से एक हाइड्रोजन NH2 का एक हाइड्रोजन हटके यहां पर लग गया है बस, और ये COCH थ्रू जाके नाइट्रोजन पे लग गया है, बस इतना ही हुआ है। बस इधर की चीजें इधर चली गई, उधर की चीजें इधर आ गई, कहीं से भी एटम ऐड नहीं हो रहा, तो कोई एटम बढ़ नहीं रहा, तो इसलिए बैलेंसिंग में कोई चेंज नहीं आएगा। इसका एक mole इसके एक mole से रिएक्ट करके इसका भी एक mole और इसका भी एक mole देगा।
तो अब 6.55 ग्राम एनिलीन इसने हमें दे दिया, तो इससे कितना ये बनेगा, तो इतना ही पूछा जा रहा है। तो हमें पता चलना चाहिए कि 6.55 ग्राम एनिलीन में कितना mole एनिलीन है, और उसके लिए हमें एनिलीन का मोलर मास पता होना चाहिए। तो एनिलीन का फॉर्मूला मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूं, C six H five N H two, phenyl ring पे एन एच टू लगा दिया। अब इससे जब मास निकालेंगे तो आपका 93 ग्राम आएगा। इससे जब मास निकालेंगे तो 93 ग्राम आएगा। तो यहां से हम लोग mole भी निकाल सकते हैं। कैसे? 6.55 डिवाइडेड बाय 93, यही तो इसका mole होगा। और जब इसकी वैल्यू फाइंड करेंगे तो 0.0704 ग्राम नहीं mole, इतना mole आ जाएगा। तो एनिलीन का 0.0704 mole है, तो एसिटेनिलीड जो है इसका भी 0.0704 mole ही बनेगा। लेकिन पूछा जा रहा है इसका मास, तो उसके लिए इसका मोलर मास पता होना चाहिए। और इसका मोलर मास जब आप फाइंड करेंगे, इसका मैं फॉर्मूला लिख देता हूं C eight H nine N O. तो अब जिसका आप मोलर मास फाइंड करेंगे तो 135 ग्राम आएगा। तो जितना mole गिवन है उसको 135 से मल्टीप्लाई कर दें तो आपका आंसर आ जाएगा। तो जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ रहा होगा 135 है, तो इसका आंसर आ रहा होगा 9.504 ग्राम। ये आप मल्टीप्लाई करके चेक कर लेंगे। लेकिन 10 to the power minus one के फॉर्म में पूछा जा रहा है, तो इसी को आप ऐसे भी लिख सकते हैं 95.04 into ten to the power minus one. तो इसका आंसर जो है वो 95.01 हो जाएगा। कुछ भी नहीं था, बस ये रिएक्शन अगर आपको मालूम है, जो कि आप ऑर्गेनिक पढ़ेंगे तो आपको मालूम चल जाएगा। तो ये रिएक्शन अगर आपको मालूम है, इसका बैलेंस्ड इक्वेशन मालूम है, तो आपको पता है कि इसका एक mole इसका एक mole बनाता है। तो बस जो ग्राम दिया हुआ है उसको mole में आपने कन्वर्ट कर लिया, फिर प्रोडक्ट का mole निकल गया और उसके mole को आपने फिर ग्राम में कन्वर्ट कर लिया। आगे बढ़ते हैं, सेम रिएक्शन है, इस बार कैलकुलेशन और आसान कर दिया, क्योंकि इस बार एनिलीन आपको 9.3 ग्राम दे दिया। तो एनिलीन अगर 9.3 ग्राम दे दिया और इसका मोलर मास अभी मैंने बताया 93 होता है, यानी कि एनिलीन आपको 0.1 mole दे दिया, तो इससे ये भी 0.1 mole बन जाएगा। और ये जब 0.1 mole बनेगा तो इसी का मास पूछा जा रहा है ग्राम में, तो 0.1 into one thirty five equals to thirteen point five gram हो जाएगा। लेकिन 10 to the power minus one के फॉर्म में लिखना है तो आप 13.5 ना लिख के इसको 135 into ten to the power minus one लिख सकते हैं, तो इसका आंसर 135 हो जाएगा।
लेकिन सेम ही ईयर अगर आप ये क्वेश्चन करके जाते, अगर आप पीछे का क्वेश्चन करके जाते तो ये क्वेश्चन बड़ा आसानी से कर सकते थे। तो यही चीज है, कौन सा क्वेश्चन पहले आया, ये ट्वेंटी सेवंथ जनवरी को आया है सिक्स्थ क्वेश्चन, और फिफ्थ क्वेश्चन जो है वो फोर्थ अप्रैल को आया है। मतलब जनवरी वाले शिफ्ट का अगर आप पीवाईक्यू करके जाते तो अप्रैल वाले शिफ्ट में एकदम सिमिलर PYQs देखने को मिला था, सिमिलर क्वेश्चन jee main ने पूछा है। तो इससे आपको समझ आ रहा होगा कि चीजें कहाँ से आ रही हैं, कैसे आ रही हैं, PYQs का क्या इंपॉर्टेंस है। अब देखें एक बार और सेम क्वेश्चन, अभी तक मास ऑफ मीथेन नहीं पूछ रहा था, mole ऑफ मीथेन पूछ रहा था, यहाँ उसने मास ऑफ मीथेन पूछ लिया। ये आप खुद से ट्राई करेंगे, ये आप खुद से ट्राई करेंगे। 22 ग्राम CO2 है, यानी कि हाफ mole CO2 है, तो इससे हाफ ही mole मीथेन रिक्वायर्ड होगा और हाफ mole मीथेन का मास 8 ग्राम आ जाएगा। ये ले ओरली हो गया, ओरली हो गया ये क्वेश्चन, बट आप खुद से रिएक्शन लिख के बैलेंस करके फिर ट्राई करेंगे। बेहद आसान सवाल है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। इसमें पूछा जा रहा है the volume of hydrogen liberated at STP by treating 2.4 gram of magnesium. यहां पर मैग्नीशियम का HCl से रिएक्शन कराया जा रहा है। तो आपने क्लास टेंथ में पढ़ा होगा reaction of acid with metal, तो Mg हमारा मेटल है, इसका रिएक्शन कराया गया HCl एसिड से। तो जब भी मेटल को एसिड के साथ ट्रीट करते हैं तो यहाँ पर सॉल्ट बनता है, जो यहाँ पर मैग्नीशियम क्लोराइड बनेगा और साथ में हाइड्रोजन गैस निकलता है। तो यहाँ पर आप इस रिएक्शन को बैलेंस कर लें, MgCl2 है यानी कि दो क्लोरीन है तो यहाँ दो लगाना पड़ेगा और ये रिएक्शन बैलेंस हो गया। यहाँ दो लिखते हैं, ये रिएक्शन बैलेंस हो चुका है। अब ये जो H2 गैस निकला है इसी का वॉल्यूम पूछा जा रहा है। तो अब ध्यान से देखें, हमारे पास 2.4 ग्राम मैग्नीशियम दिया हुआ था और मैग्नीशियम का मोलर मास होता है 24, तो mole क्या हो जाएगा, given mass by molar mass equals to 0.1 mole. अब यहाँ पर देखें, इसका एक mole इसका एक mole बनाता है, एक mole मैग्नीशियम लेने पर एक mole हाइड्रोजन बनता है, तो 0.1 mole मैग्नीशियम लेने पर 0.1 mole H2 बनेगा। लेकिन वॉल्यूम पूछा जा रहा है तो 1 mole का वॉल्यूम कितना होता है, 22.4 लीटर। 1 mole का वॉल्यूम होता है 22.4 लीटर, तो 0.1 mole का वॉल्यूम हो जाएगा 2.24 लीटर। लेकिन 10 टू द पावर माइनस टू के फॉर्म में लिखा ना है तो इसी को आप लिख लेंगे 224 into ten to the power minus two litre. तो इसका आंसर 224 निकल के आ जाएगा। बहुत सिंपल सवाल था, हमने पूरा डिस्कस किया। स्टिल कोई डाउट तो feel free to ask in comment box.
फिलहाल आगे बढ़ते हैं, नाइन्थ क्वेश्चन है। अब यहाँ पर देखें जिंक रिएक्ट कर रहा है, मैग्नीशियम की जगह जिंक ले लिया इन्होंने, एसिड सेम रखा, हाइड्रोजन गैस और जिंक क्लोराइड मिल रहा है, सब कुछ बता दिया इन्होंने। वॉल्यूम ऑफ हाइड्रोजन गैस कितना बन रहा है वो भी बता दिया इन्होंने, नहीं बताया, वॉल्यूम पूछ रहे हैं, वॉल्यूम ऑफ हाइड्रोजन गैस पूछ रहे हैं, ध्यान से पढ़ें पूरा क्वेश्चन। तो the volume of hydrogen gas produced at STP बताना है। जिंक का मास इन्होंने दे दिया 11.5 ग्राम और जिंक का मोलर मास भी इन्होंने दे रखा है। Ditto same question, exactly similar question है जैसा मैंने अभी पिछला क्वेश्चन डिस्कस किया है। इसको भी आप घर से सॉल्व करेंगे और ये जो पीडीएफ है ये मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड कर दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वो ज्वाइन कर लें और उसको आप खुद से सॉल्व करेंगे और स्टिल कोई डाउट आएगा तो आप ग्रुप में ही डाउट पूछ लेंगे, अदरवाइज यहाँ कमेंट करके भी डाउट पूछ सकते हैं, लेकिन ये क्वेश्चन आप खुद से ट्राई करें एक बार। और ये अगला क्वेश्चन टेंथ क्वेश्चन है। इस बार रिएक्शन उसने खुद से दे दिया, jee main 22 में आया हुआ क्वेश्चन है, 29 जुलाई इवनिंग शिफ्ट। इस बार रिएक्शन उन्होंने खुद से दे दिया और वो भी बैलेंस करके दे दिया, आपको बैलेंस करके भी दे दिया कि उसकी भी जरूरत नहीं है। अब the amount of H N O three required, H N O three कितना चाहिए होगा ग्राम में, to produce 110 gram of K N O three, इसका अमाउंट दे दिया 110 ग्राम। तो मैंने पहले ही बोला है कि डेटा उन्होंने भले ही ग्राम में दे रखा हो, लेकिन हम लोग कभी भी ग्राम में प्रोसीड नहीं करेंगे, mole में प्रोसीड करेंगे। तो सबसे पहले के एन ओ थ्री का मोलर मास निकालने, उसके लिए भी डाटा सबका नीचे गिवन है। तो इसका जब आप मोलर मास निकालेंगे तो 101 आएगा, उससे जब डिवाइड करेंगे तो नंबर ऑफ mole आ जाएगा 110 बाय 101। फिलहाल मैं इसी फॉर्म में रख रहा हूं। तो इतने mole से कितना mole एच एन ओ थ्री बनेगा, अब यहां पर शॉर्ट ट्रिक काम आएगा आपका, ध्यान से देखिए। तो कैसे निकालेंगे कितना mole एच एन ओ थ्री बनेगा, सिंपल है, जितना mole ये गिवन है के एन ओ थ्री उसमें मल्टीप्लाई करें एच एन ओ थ्री के स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से, डिवाइड कर दें के एन ओ थ्री के स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से, तो इतना ही mole H N O three required होगा। तो जब इतना mole H N O three required होगा तो अब पूछा जा रहा है कि एच एन ओ थ्री का कितना अमाउंट रिक्वायर्ड होगा, यानी कि अब आप इसको मल्टीप्लाई कर दें एच एन ओ थ्री के मोलर मास से, और एच एन ओ थ्री का मोलर मास जब आप फाइंड करेंगे जो डेटा गिवन है उसकी मदद से, तो ये आएगा 63, और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो 91.5 ग्राम आ जाएगा, जो कि यहाँ ऑप्शन नंबर सी में है। तो कैलकुलेशन आप खुद से कर सकते हैं, 91.5 ग्राम आंसर आएगा। और कोई भी डाउट आए कंसेप्ट में या कैलकुलेशन में भी तो आप बिल्कुल पूछ सकते हैं। फिलहाल हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, इस बार भी सिमिलर क्वेश्चन, इस बार भी उन्होंने रिएक्शन दे दिया है और वो भी बैलेंस्ड रिएक्शन दिया है, लेकिन इसमें थोड़ा सा समझने वाला कंसेप्ट है, थोड़ा सा बेहतर क्वेश्चन है।
SOCl2 को इन्होंने रिएक्ट कराया वाटर से, दो एसिड बन रहे हैं, H2SO4 sulphuric acid और HCl hydrochloric acid. इस बार इन्होंने अमाउंट किसका दिया, इसमें से किसी का अमाउंट नहीं दिया। एक तीसरा चीज है NaOH, अलग से लाया इन्होंने NaOH और इसका अमाउंट दे दिया कि 16 mole NaOH की जरूरत पड़ती है इस ऊपर वाले जो सॉल्यूशन है इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये जो एसिड्स बने हैं यही तो इस बेस से रिएक्ट कर रहे होंगे। अब ध्यान से देखिए, ऊपर एक mole H2SO4 और दो mole HCl बन रहा है, यानी कि अगर SOCl2 का एक mole हम लेंगे तो यहां से चार mole H प्लस निकलेगा, दो mole H2SO4 से और दो mole HCl से, और NaOH तो एक ही mole OH माइनस देता है, यानी कि ये चार mole H प्लस है तो ये चार mole OH माइनस के साथ न्यूट्रलाइज करा देगा। यानी कि अगर आपने चार mole NaOH लिया तो उसको एक ही mole SO2Cl2 जो है वो निपटा देगा। तो इसी बात को यहां लिख लें, चार mole NaOH के लिए एक ही mole SOCl2 चाहिए, तो फॉर 16 mole, 16 mole रहने देते हैं, आराम से unitary method से कर लेते हैं। For 1 mole NaOH 1 via 4 mole SO2Cl2 is required. Then for 16 mole NaOH 1 via 4 into 16, 1 via 4 into 16, जो कि आपका 4 आ जाएगा, 4 mole SO2Cl2 is required, तो 4 mole आपका आंसर हो जाएगा। मेरे ख्याल से ये भी आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। Number of grams of bromine that will completely react with 5 gram of pent 1 ene. ये भी एक ऑर्गेनिक का रिएक्शन है, इसलिए मैंने पूरा रिएक्शन लिख दिया है। ये आप पढ़ेंगे हाइड्रोकार्बन चैप्टर में कि अल्कीन पर Br2 कैसे रिएक्ट करता है। अपने काम का चीज तो यही है कि ये नीचे जो मैंने रिएक्शन लिख रखा है ये बैलेंस्ड रिएक्शन है। एक mole, एक mole, एक mole, एक mole पेंटीन जो है एक mole Br2 से रिएक्ट करके एक mole वन टू डाइब्रोमो पेंटेन बनाता है। बस यही अपने काम का है। यहाँ पर देखें पेंटीन का वेट दिया हुआ है 5 ग्राम, तो यहाँ पर पेंटीन के नीचे लिख लें 5 ग्राम, लेकिन ये मास दिया हुआ है ग्राम में, लेकिन ग्राम में तो हम लोग रिएक्शन डील नहीं करते, तो इसको mole में कन्वर्ट कर लें। mole में कन्वर्ट करने के लिए इसका जब आप मोलर मास फाइंड करेंगे तो 70 आएगा, इसको 70 से डिवाइड कर दें, इतना ही mole हो जाएगा।
तो कितना ग्राम ब्रोमीन चाहिए? तो पहले ब्रोमीन का mole निकाल लें। तो ब्रोमीन का mole भी फाइव बाई टेन ही आएगा, क्योंकि इसका एक mole इसके एक mole से रिएक्ट करता है, तो इसका फाइव बाई सेवेंटी mole इसके भी फाइव बाई सेवेंटी mole से रिएक्ट करेगा, फाइव बाई टेन नहीं, फाइव बाई सेवेंटी। अब इसका ग्राम में चाहिए तो इसके मोलर मास से मल्टीप्लाई कर दें। अब आपको पता होगा ब्रोमीन का मोलर मास जो है वो 160 होता है, इसको 160 से मल्टीप्लाई कर दें। जब 160 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 11.428 आ जाएगा। इसी को 10 to the power minus two के फॉर्म में लिखना है, तो 1142.8 into ten to the power minus two. तो इसका आंसर जो है वो आप अगर नियरेस्ट इंटीजर में करेंगे, क्योंकि जनरली नियरेस्ट इंटीजर ही होता है न्यूमेरिकल में, तो इसका आंसर हो जाएगा 1143 into ten to the power minus two. अब यहां तक आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से कंबसन ऑफ मीथेन का क्वेश्चन है, ये आप एक बार खुद से ट्राई करेंगे। और आगे बढ़ते हैं। इस बार है consider the complete combustion of butane, the amount of butane utilised to produce 72 gram water. ये भी आप खुद से ट्राई कर सकते हैं। ब्यूटेन का कंबसन का रिएक्शन लिखें, C four H ten plus O two C O two H two O, इसको बैलेंस करें और वाटर का मास दिया हुआ है वहां से mole निकाल लें। उसके लिए कितना ब्यूटेन रिक्वायर्ड होगा वही पूछा जा रहा है मेरे ख्याल से। द अमाउंट ऑफ ब्यूटेन, बिल्कुल कितना ब्यूटेन रिक्वायर्ड होगा वही पूछा जा रहा है, तो ये आप फाइंड कर सकते हैं। ये भी आप होमवर्क क्वेश्चन मान लेंगे। और टोटल आज हमारे पास 16 क्वेश्चन थे, हम लोग सेकेंड लास्ट क्वेश्चन पर आ चुके हैं। ये आपका jee main 2021 में आया हुआ क्वेश्चन है, 18 मार्च मॉर्निंग शिफ्ट। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि complete combustion of 3 gram ethane gives this much molecule of water, यानी कि यहाँ पर इथेन का कंबसन कराया जा रहा है। आप रिएक्शन लिख लें C two H six plus O two, इससे बन रहा है सी ओ टू और एच टू ओ। आप इस रिएक्शन को बैलेंस कर लें, इथेन के रिएक्शन को जब आप बैलेंस करेंगे तो ये आप नाइन टेंथ में भी किए होंगे, सेवन बाई टू आएगा ऑक्सीजन से पहले, यहाँ आएगा टू, यहाँ आएगा थ्री, ये रिएक्शन बैलेंस हो चुका है। अब यहाँ पर 3 ग्राम दिया हुआ इथेन, और इथेन का जो मोलर मास है वो 30 होता है, तो यहाँ से mole निकल के आ जाएगा 0.1। तो 1 mole इथेन से 3 mole वाटर बन रहा है, तो 0.1 से 0.3 mole वाटर बनेगा। लेकिन ये मॉलिक्यूल पूछ रहा है तो 0.3 एन ए, यानी कि 0.3 into six point zero two two into ten to the power twenty three molecule हो जाएगा। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो 1.8 नहीं, हाँ 1.8 ही होगा, 1.8 into ten to the power twenty three के अप्रॉक्स इतना आ जाएगा। लेकिन ten to the power twenty two के टर्म में पूछा जा रहा है, इसको हमें 18 लिखना पड़ेगा, 18 into ten to the power twenty two, यही हमारा आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखें 18।
एटीन जो है वो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो फिलहाल हम लोग आगे बढ़ते हैं। राउंड ऑफ ही पूछ रहा है नियरेस्ट इंटीजर में, इसीलिए हमने ऊपर ही राउंड ऑफ कर दिया था। अब हम लोग बढ़ेंगे अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल जब आप पढ़ेंगे तो एक रिएक्शन है जिसमें 0.1 mole बेंजाइल एमीन दिया है। ये फिर से ऑर्गेनिक का रिएक्शन है, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि mole concept का क्वेश्चन मुश्किल कैसे बनेगा जब ऑर्गेनिक वाले क्वेश्चन पे mole अप्लाई कराया जाएगा। ऑर्गेनिक के भी रिएक्शन को ध्यान में रखना आपकी जिम्मेदारी है अगर आप mole के क्वेश्चन को सही करना चाहते हैं तो। तो यहाँ पर इसका 0.1 mole डायरेक्टली दे दिया है। मैं रेड कलर यूज कर लेता हूँ ताकि आपको दिखे। हाँ, यहाँ पर 0.1 mole इसका डायरेक्टली दे दिया है, लेकिन ये मैंने पूरा रिएक्शन इसलिए लिखा क्योंकि जब इस पर आप ब्रोमोमीथेन का रिएक्शन कराएंगे ना, ये जो ब्रोमोमीथेन दिख रहा है, तो एक जो ये आपका बेंजाइल एमीन गिवन है ये तीन ब्रोमोमीथेन से रिएक्ट करेगा। बस ये अगर आपको पता चल गया तो आप इस रिएक्शन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि आपको बेंजाइल एमीन का mole पता है 0.1, तो इससे ब्रोमोमीथेन कितना रिक्वायर्ड होगा, तो उसका थ्री टाइम्स यानी कि 0.3, ten to the power minus one के फॉर्म में लिखना है तो three into ten to the power minus one. तो लास्ट तक आते आते हम लोगों ने क्वेश्चन को ओरली, लगभग ओरली करना सीख लिया है। तो आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। हम लोग मिलेंगे फिर से नए वीडियो में mole concept के ही नए कंसेप्ट के साथ, कंसेप्ट नंबर थ्री में, और उसके PYQs को भी सॉल्व करेंगे। तो see you all in the next video. Bye all, thank you all.